नमस्कार मेरे भक्तों, आज मैं आप सभी को जुआ में और ताश में जीतने का बहुत ही सटीक और सरल सा टोटका बताने जा रहा हूँ। जिस टोटका को अगर दो लवंग और थोड़ी सी मात्रा में लाल चंदन लेकर के जैसे ही अभी कर दीजिएगा और करके आप जहाँ भी जुआ ताश खेलने जाइएगा वहाँ पे सौ परसेंट आपको सफलता मिलेगा। क्योंकि ये जो जुआ जीतने का आसान सा टोटका है, बहुत ही सटीक है, बहुत ही चमत्कारी है, जो कि आजमाया गया है। इसी टोटका से मैंने बारह लोगों का काम सिर्फ बारह से चौदह मिनट के भीतर में किया हूँ, जिसमें से सबको चार से पाँच घंटे में सफलता मिल चुका है। यदि आपने टोने टोटके करके थक चुके हैं और आपको जुआ में जीत हासिल नहीं होता है, बार बार जुआ खेलते हैं लेकिन हार जाते हैं और हार करके निराश हो चुके हैं, तो आप रोना धोना बंद कीजिए और दो लवंग और थोड़ी सी मात्रा में चंदन लेकर के आज के शक्तिशाली चमत्कारी टोना टोटका कर दीजिए। फिर आप जुआ खेलिए, ताश खेलिए, हारा हुआ पैसा भी वापस जीत होगा। साथ ही साथ लॉटरी में आपकी किस्मत चमकेगी। लेकिन इस उपाय को कैसे करना है, चलिए हम आप सभी को बताते हैं। उसके पहले मैं आप सभी को बता दूं, मैं हूं हारे लोगों का सहारा Tantrik Love Guru, और आप सभी देख रहे हैं Tantrik Love Guru के नए शक्तिशाली और चमत्कारी टोने टोटके। तो अगर अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइएगा। देखिएगा, सबसे पहले इस टोटका को आप रात को सोते समय कीजिएगा। आप इस टोटका को किसी भी दिन कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिन की ज़रूरत नहीं है, बस रात को सोते समय कीजिएगा। कब कैसे कीजिएगा ध्यान से सुनिएगा। जब आप खाना पीना खा करके रात को सोने जाते हैं, उसी वक्त उसी टाइम कर लीजिएगा, चुपके चोरी से कीजिएगा। और जहाँ भी करने बैठिएगा आप वहाँ पे ज़मीन पे नीप पोत करके अस्थाई कर दीजिएगा, वहाँ शुद्ध कर दीजिएगा। उसके बाद आप दक्षिण या पूरब दिशा की तरफ में घूम करके आप अस्थाई से बैठ जाइएगा। जैसे ही बैठिएगा, चंदन को और लवंग को निकाल करके ठीक अपने सामने कर लीजिएगा एक पेपर के ऊपर में, जो कि सादे पेपर होना चाहिए। उसके बाद में आप एक सियाही लेकर ही बैठिएगा। उसके बाद आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा। ये जो ताश की पत्तियां है आप सभी को नहीं लेना है, मैं पहले ही बता देता हूँ। ये जो लिया हूँ आप सभी को दिखाने और समझाने के लिए। फिर से बता दें, जो मैं अपने हाथों में आप सभी को अभी के अभी दिखा रहा हूँ। ये कुछ ताश की पत्तियाँ है जिसके प्रयोग से लोग जुआ ताश खेलते हैं। जैसे कोई कीटी खेलते हैं तो कोई फलास खेलते हैं, तो कोई दहलजीत खेलते हैं, कोई बादशाहपति खेलते हैं, तो कोई अंदर बाहर खेलते हैं। यानी किसी भी प्रकार का आप जुआ खेले, इस टोटका को करके खेले, सौ परसेंट आपको सफलता मिलेगा, हर बाजी आपकी ही जीत होगी। देखिएगा, सबसे पहले इस स्याही के प्रयोग से आपको करना क्या है, इस कागज के ऊपर में सबसे पहले आपको अपना नाम लिख देना है। आपको अपना नाम लिख देना है, चाहे आपका नाम रमेश कुमार हो, राजू कुमार हो, संजय कुमार हो या सोनू कुमार हो, जो भी आपका नाम है आप अपना नाम लिखिए। उसके बाद यहाँ पे प्लस का चिन्ह दीजिए, उसके बाद में लिखिए क्लीम। क्या लिखिए? क्लीम। जैसे ही क्लीम लिखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये जो चंदन आप रखिएगा इसे आरी आरी से ऐसे घेर दीजिएगा, बीच में चंदन रखिएगा, उसके ठीक नीचे में आप ऐसे एक मंत्र लिखिएगा, एक ऐसे मंत्र लिखिएगा जिससे ये टोना टोटका आपके नाम के साथ में सिद्ध होगा। और जैसे ही सिद्ध होगा ये अपना चमत्कार दिखलाएगा, अपना असर दिखलाएगा, अपना जादू दिखलाएगा और आपके अंदर आपके पास एक ऐसा शक्ति लेकर आएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा। और जहाँ भी जुआ खेलेंगे, ताश खेलेंगे, वहाँ पे आपको जिताएगा, मालामाल करेगा, बोले हुए शब्द को कभी भी खाली वार नहीं जाने देगा। मंत्र ऐसा है। सबसे पहले आपको बोलना है ठ ठ ह्रीम स धन देहि नमः। इस प्रकार से आपको मंत्र को लिखना है। जैसे आपको लिखा दिखना रहा हो तो आप जैसे मैंने बोला वैसे आप सुन करके किसी भी कागज़ पे लिख करके आप टोना टुटका करते समय इस कागज़ पे लिख दे, जैसे लिख दे इसको अलग कर दे। उसके बाद आप देखिएगा दो लवंग जो मैंने बताया था लेने के लिए, इस लवंग को सबसे पहले एक को ऐसे अंगूठे से और हाथ के बड़े उंगली से ऐसे दबाना है और इसे अंगूठे से और हाथ के बड़े उंगली से ऐसे दबाना है। उसके बाद अपने दिल को मन को अस्थायी करना है, दिल में मन में विश्वास रखना है। उसके बाद ऐसे एक बार आपको लौंग को स्पर्श करना है। उसके बाद में बोलना है ठ ठ ह्रीम सह धन दे नमः। ऐसे एक बार मंत्र का प्रयोग करना है और एक बार ऐसे स्पर्श करना है, एक बार इस मंत्र का प्रयोग करना है, एक बार ऐसे स्पर्श करना है। इसी प्रकार से इस मंत्र का प्रयोग ध्यान दिल में मन में करते हुए सिर्फ इक्यावन बार कर दीजिएगा। उसके बाद इस दोनों लोगों को ऐसे आपस में सटाइएगा। सटाने के बाद थोड़ी सी मात्रा में चंदन उठाइएगा, अपना नाम बोलिएगा, उसके बाद इसके ऊपर फूल के ऊपर थोड़ी सी मात्रा में लगा दीजिएगा, फिर थोड़ी सी और उठाइएगा, अपना नाम बोलिएगा, इसके ऊपर थोड़ी सी मात्रा में लगा दीजिएगा। इसी प्रकार से आपको पांच बार चंदन थोड़ी थोड़ी सी मात्रा में लगाना है। उसके बाद इस लाल चंदन लगाए हुए लौंग में इसे अपने सर से छुआ करके उछरंग करके आप हो सके तो इसी चंदन में ऐसे करके रख ले, नहीं तो आप अलग भी रख सकते हैं। उसके बाद ऐसे मोड़ करके अपने पर्स पॉकेट में रख ले। उसके बाद आपको एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद या जब मन करे तब मन करे जुआ ताश खेलने की, आप इसे साथ ही साथ जुआ ताश खेलने लेकर जाइए, सौ परसेंट आपको सफलता मिलेगा।